Summer slam में जो भी कुछ हुआ उसके बाद अगर आप एक्साइटमेंट से पगला रहे हो तो अब जो मैं आपको बात बताने वाला हूं आपका दिमाग हो जाएगा फ्रीज, क्योंकि Triple H ने क्या कहा, वो कहते हैं if what I believe to be true is coming true you ain't seen nothing yet. अगर इसका हम हिंदी भाषा में सरल अनुवाद निकालें तो Triple H ये कहना चाह रहे हैं कि जो चीज़ मुझे लगती है सच होने वाली है, अगर वो सच हो रही है तो अभी तो तुमने कुछ देखा ही नहीं है। और भाई यही बात मुझे याद है अपने किसी एक इंटरव्यू में Triple H ने रेसलमेनिया 40 से पहले कही थी, और उसके बाद मैंने रेसलमेनिया में क्या देखा था वो तो हम सबको पता ही है। और अब Triple H हमेशा ये कहते हैं कि जो चीज़ हम पास्ट में कर चुके हैं हम हमेशा उससे चीज़ें बेटर करना चाहते हैं। तो आप सोच सकते हो कि अब आने वाला टाइम WWE का एटलीस्ट रेसलमेनिया तक कुछ ऐसा होने वाला है कि बस एक भी रॉ का एपिसोड, एक भी स्मैकडाउन का एपिसोड, उसमें जो डिटेल्स वो स्टोरी लाइन की देंगे वो सारी मैटर करेगी। और उसके बाद रॉयल रंबल जब शुरू होगा, जब रेसलमेनिया सीजन होगा, इवन अभी सर्वाइवर सीरीज भी होने वाली है, WWE के ओवरसीज शो होने वाले हैं, तो जो मामला भी ठंडा चल रहा था बस अब वो गया। Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. Welcome है गाइस आपका Voice Of Wrestling के एक और नए एपिसोड में। अब Roman Reigns वापस आ चुके हैं भाई। अब ये बंदे के पास अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप कब तक आने वाली है, कैसे ये जीतने वाला है, क्या पूरा रोड मैप होगा, सारा चीज़ें सिर्फ एक ही एपिसोड में आपके लिए हैं। असली अखाड़ा 25 मिनट का एपिसोड। अगर आपको Roman Reigns के return से मन नहीं भरा और बातें सुनना चाहते हो तो उसको सुनना, बाकी आपको इन डेप्थ जो डिस्कशन है वो पता ही है वहाँ पे कैसे होते हैं, तो आप डिस्क्रिप्शन से जाके सुन सकते हो। इस वीडियो के एंड में भी आपको टैब दिख जाएगा। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं Roman Reigns के return के बारे में। तो नंबर्स मेरे पास आ गए हैं कि क्या उन्होंने सोशल मीडिया पर आतंक तबाही मचाई है। तो 96 मिलियन जो WWE के सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हैं वो व्यूअरशिप जो है जनरेट हुई है, और ये सिर्फ 24 घंटों के अंदर है। और यही जो सिमिलर नंबर है इससे पहले हमने रॉक के केस में देखा है, जबकि रॉक की आपको पता है जो अपील है वो WWE से बाहर भी है, लेकिन WWE की सिर्फ ऑडियंस को केटर करने का काम जो है Roman Reigns का, तो इस हिसाब से आप सोच सकते हो। अभी इंडिया में भी एक यूट्यूबर है Wrestle Chatter भाई, उसकी घंटा वीडियो कभी ट्रेंडिंग में नहीं आती। अब Roman Reigns वापस आए तो उस जैसे की वीडियो भी ट्रेंडिंग में आ रही है, तो सोच लो अब WWE के लेवल पे भी जो मामला है वो कहाँ तक गया होगा। वो तो कर ही सारी चीज़ें अपने बिजनेस बनाने के पॉइंट ऑफ व्यू से रहे हैं, तो ये बहुत ज़्यादा फायदे वाली चीज़ हुई है। इवन जो WWE का ट्वीट भी है उस पर भी आप देख सकते हो 1.5 लाख से ऊपर लाइक्स हो चुके हैं, और 2 घंटे के अंदर ही जो नंबर्स हैं वो 10 मिलियन से ऊपर जा चुके थे। और कल जो बेल्ट वाला मैंने आपको स्टार्ट बताया, जो रात में वीडियो आई थी, वो तो मैं अभी तक सोच रहा हूँ ये इतना 1-2 घंटे के अंदर 1 मिलियन जेब में कैसे हो गए इनके। तो बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहा, हमेशा ही Roman Reigns कंपनी के लिए ड्रॉ रहे हैं, और इस बार भी return करके कुछ अलग चीज़ नहीं थी। अब हाँ, जो नंबर्स हैं वो थोड़े और ज़्यादा बढ़ गए हैं। Tonga Loa के लिए भाई चीज़ें ख़त्म नहीं हो रही हैं। Tonga Loa ने अपनी एक्सपेक्टेशन के हिसाब से परफॉर्मेंस डिलीवर करी करी। कल 3 वीडियोस मैंने बनाई थी, उसमें किसी एक वीडियो में मैंने आपको बताया था वो Tonga Loa ने वो जो किया था काम, जो वो हमेशा जिस काम के लिए जाने जाते हैं। अभी उनकी एक और वीडियो आई है जहाँ पे लड़ते हुए जब गए थे टोंगा ब्रदर्स और ये केविन ओवंस और रैंडी ओर्टन, उसमें भी एक एक पॉइंट पे ऑलमोस्ट Tonga Loa किसी ऑडियंस में बंदे से जाके भिड़ने वाले थे, वो तो उन्होंने संभाल लिया। अब वैसे ही अच्छा एक्सक्यूज है कि अरे Tonga Loa की एक आंख में आई पैच है ना, तो बंदे को एक ही आंख से दिख रहा होगा, तो पॉइंट तो वैलिड है। Former world heavyweight champion Damian Priest, अब उनका टाइटल रेन खत्म हो चुका है जो कि रेसलमेनिया से शुरू हुआ था। 118 दिन तक वो चैंपियन रहे और इस अपने रेन के अंदर उन्होंने चार टेलीवाइज्ड डिफेंसेस किए, मतलब कि टीवी पर, और उसके साथ साथ 21 ओवरऑल उनके डिफेंसेस से अगर लाइव इवेंट को मिला दें। अब क्योंकि डेमियन प्रीस्ट के पास चैंपियनशिप नहीं है, तो अब आप ओवरऑल कैसे रेट करोगे डेमियन प्रीस्ट को, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। मैं भी I think दस में से कुछ ना कुछ तो अपनी रेटिंग दे रहा होगा, लेकिन किसी के रिप्लाई में दूंगा, मैं ऐसे पिन में नहीं दूंगा, ताकि आप लोग की भी मैं वो जो बातें वो जान सकूँ। अब फिन बैलर ने इंस्टाग्राम पे स्टोरी भी डाली है और यहाँ पे आप देख सकते हो कि गुंथर चैंपियन है, तो नीचे हल्की सी उन्होंने वो हंसने वाली जो किसी की फोटो है, एनिमेटेड कुछ तो कार्टून आया है, वो यूज़ किया हुआ है। मुझे लग रहा है भाई फिन बैलर का जो बाजा बजाने वाले हैं डेमियन प्रीस्ट, और अच्छी बात यह है कि मतलब वही जो मैं बार बार बोल रहा हूँ, फिन बैलर और डेमियन प्रीस्ट की फ्यूड होगी और फाइनली फिन बैलर को भी अब सीरियसली लिया जाएगा, जो कि इतने टाइम से ऐसा लग रहा था कि बस वो पार्ट टाइम WWE के लिए काम कर रहे हैं, मेन फुल टाइम वाला रोल शायद अब उनका शुरू होगा। Roman Reigns के return अब क्योंकि ये हो चुका है तो इसकी बिहाइंड the scene details भी हमको पता चली है और फाइटफुल सिलेक्ट ने ये रिपोर्ट किया है कि हमेशा से ही WWE का प्लान था Roman Reigns को समर स्लैम में ही लेके आने का। ये WWE ने बहुत टाइम पहले ही प्लान कर लिया था, बट क्योंकि ये ऑब्वियसली एक return है तो इसको सीक्रेट रखना था, तो बहुत ही लिमिटेड लोगों को बैक स्टेज पता था, इसलिए हमको कोई खास कभी क्लैरिटी मिली नहीं इसके बारे में। इवन वैसे मैं लास्ट टाइम तक तो एक्टिव था नहीं, मैं जब जब मेरे को वीडियो नहीं बनानी उसके बाद फिर अब मैं सब छोड़ देना भाई कहाँ क्या चल रहा है मुझे नहीं जानना, क्योंकि शोज़ को फिर उसके बाद अब वैसे ही देखो कि अब क्या होने वाला है। तो वहाँ पर भी मैंने ऐसा कुछ देखा नहीं कि बैक स्टेज किसी ने स्पॉट किया किसी भी तरीके से, तो WWE ने इसको बहुत ही सीक्रेट रखा और एग्जीक्यूशन भी बढ़े रहा। फिर तो हमने देख लिया अब कैसे Roman Reigns ने पूरा WWE के प्लेटफॉर्म्स पे हंगामा मचाया हुआ है। अभी से बता देता हूँ कि आज शाम को भी एक वीडियो आ रही है, हो सकता है थोड़ी सी लेट आ जाए, देर आएगी लेकिन दुरुस्त आएगी। इस दौरान जिस बंदे की बैंड बजी है वो नाम है सस्ता ट्राइबल चीफ, या आप तो ट्राइबल चीफ बोल सकते हो आप, क्योंकि अब ट्राइबल चीफ से ऊपर भी एक नाम आ गया है जो कि है OTC original tribal chief. तो Solo Sikoa का रिएक्शन भी WWE ने खुद ही अपलोड किया हुआ है और बंदा ऐसे लग रहा है कि जैसे कि मेरा तो सब लुट गया, मैं बर्बाद हो गया, मेरे पास कुछ नहीं बचा, जो मेरा इतना बढ़िया पीरियड चल रहा था वो खत्म हो चुका है। और Solo Sikoa, मैं बार बार बोल रहा हूँ भाई, Solo Sikoa को बहुत अप्रिशिएट करने की जरूरत है जितना लोग नहीं कर रहे, क्योंकि Roman Reigns को अगर स्पेशल फील करवाया है तो वो इसी सस्ता ट्राइबल चीफ या ट्राइबल चीफ वाली स्टोरी लाइन की वजह से ही है। और अभी तो अभी आगे भी काम करने वाले हैं, तो Solo Sikoa यहाँ से इंप्रूव भी होंगे, ऐसी कोई टेंशन वाली बात नहीं है। Jacob Fatu के बारे में भाई कुछ बहुत ही अलग अलग चीज़ें पता चली। कल मैंने आपको वीडियोस के अंदर बताया था Jacob Fatu के इसके के बारे में कि उनका लेग भी ऐसा ट्विस्ट सा दिख रहा है। फिर उसके बाद मैंने आपको बताया था कि जैसे वो गए थे ऐसा लग रहा है कि भाई उनको सच में प्रॉब्लम हो गई है। अब दो बातें आई हैं। पहली पहली चीज़ क्या है, उनको स्पॉट किया गया है जहां पे आप देख सकते हो उन्होंने वॉकिंग बूट पहना हुआ है। ये तब पहना जाता है जब आपको पता है प्रॉब्लम ना हो और कोई Jacob Fatu को, तो इसलिए वो पहनाया गया और उनको चलने में भी प्रॉब्लम हो रही होगी। बट रिपोर्ट ये आई है इसके बारे में कि Jacob Fatu को एक्चुअल में उस पॉइंट पर उसी चीज़ को सेल करना था। अब अगर आप मेरी रिव्यू वीडियो जाके सुनोगे तो मैंने मैंने I think उसमें बोला है ये कि कैसे WWE ने बहुत ही स्मार्ट मूव किया कि उन्होंने Jacob Fatu को ऐसे दिखा दिया कि वो बंदा तो साइड पड़ गया है ताकि Roman Reigns अपना काम निपटाए। और इससे ये भी चीज़ देखो कि Jacob Fatu और Roman Reigns को अभी आमने सामने लाने में WWE पीछे हट रही है, क्योंकि Roman Reigns के return जैसे बड़े मूवमेंट पर भी Jacob Fatu को सेक्रीफाइस नहीं किया गया। तो I think यहीं से आपको समझ जाना चाहिए कि आगे Jacob Fatu किस तरीके से जा सकते हैं। लेकिन कहना यह भी है कि वो सेल तो कर रहे थे, लेकिन एक्चुअल में वो हर्ट भी हो चुके हैं, तो इस वजह से अभी कंफ्यूजन सा चल रहा है कि ये स्टोरी है या फिर क्या है। मुझे लग रहा है कि जैसा मैंने विजुअल देखा वो कुछ प्रॉब्लम तो लग रही है, बट मैं ऐसा चाहूंगा नहीं कि क्योंकि ऐसा कुछ भी हो, क्योंकि बैड ब्लड लाइन की अगर कोई जान है तो वो Jacob Fatu है। अगर Jacob Fatu का ही मामला ख-, निकल जाता है ब्लड लाइन से तो फिर Solo Sikoa के लिए बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। तो अभी I think next SmackDown में पता चल ही जाएगा, अगर Jacob Fatu नहीं होते तो थोड़ी सी प्रॉब्लम वाली बात है। और अगर रिकवर भी करना है भाई एक दो हफ्ते से ज़्यादा टाइम लेना मत, क्योंकि Roman Reigns वापस आए हैं, इस समय लोहा गर्म है तो हथौड़ा दोनों साइड, साइड से मेरे हिसाब से तो बजना चाहिए। नेक्स्ट Logan Paul की बात करते हैं तो भाई उन्होंने स्प्रिंग बोर्ड जो मून सॉल्ट लगाई, कैसे उसने सोशल मीडिया पर धमाल मचाया है, हर जगह उसकी बात हो रही है जब भी Logan Paul की बात हो रही है। तो Logan Paul ने उसकी एक वीडियो भी शेयर की है, और भाई ये बंदा क्या कंटेंट क्रिएटर है, मैं तो कह रहा हूँ Logan Paul से बात हो जाए जरा, उनको कौन मैनेज करता है, फिर उनके दिमाग के कैसे क्रिएटिव आइडियाज हैं। उन्होंने सबसे पहले अपनी प्रैक्टिस वाली उस वीडियो को फिल्म किया और उसके बाद एक बहुत ही स्मूथ सा ट्रांजिशन है जहां पर एक्चुअल में वो Logan Paul जो है LA Knight को वो अपना स्प्रिंग बोर्ड मून सॉल्ट लगा रहे हैं। और ये सोशल मीडिया पे फिर अब लोग इसको बहुत पसंद भी कर रहे हैं, क्योंकि Logan Paul भाई बंदा कितना ही ज़्यादा बवाल या ब-, ब-, बवंडर मचाने वाला हो या फिर ऐसा करने वाला हो कि कॉन्ट्रोवर्सीज में रहता है, लेकिन अपनी सिर्फ इन रिंग परफॉर्मेंस से जो बंदा वो रिंग के अंदर वर्क करता है, सारे लोग फिर रिस्पेक्ट और अप्रिशिएट करना शुरू कर देते हैं Logan Paul को। तो कुछ भी कांड करो, बस अपने अच्छे काम धंधे से थोड़ा सा तुम चीज़ों को दबा सकते हो, तो वो Logan Paul काम करते हैं। नेक्स्ट Liv Morgan और Dominik Mysterio, इनकी क्या लव स्टोरी चल रही है। तो सबसे पहले तो Liv Morgan का ट्वीट देखो जहां पर वो लिखती हैं everything you love is mine, और साथ में रिया रिप्ली को टैग भी करती हैं। Liv Morgan का रिवेंज टूर अब वो भी कह सकते हैं शायद खत्म हो चुका है। उन्होंने बोला था कि वो डोमिनिक को ले लेंगे, टाइटल ले लेंगे, तो शायद मेरे ख्याल से हो चुका है। और बाकी Dominik Mysterio भाई एक बंदी गई तो दूसरी आई, और घर पे एक शादी वाली अलग है। और यहाँ पे आप देख सकते हो उन्होंने लिखा है कि she gets me thank you, और साथ में फिर वो Liv Morgan को टैग भी कर रहे हैं। तो पार्टी वार्टी खाना पीना सब कुछ इनका अपनी जो लाइफ है रिया रिप्ली को धोखा देने के बाद वो तो बढ़िया चल रही है। नेक्स्ट एक कंट्रोवर्सी हो गई है या कंट्रोवर्सी की शुरुआत हो गई है या एमवीपी का कुछ बहुत मामला खराब हो गया। Triple H के बारे में उन्होंने सीधा सीधा कमेंट में क्या रिप्लाई किया भाई आप देखो, वो लिखते हैं कि मैं उस बंदे से जेलस कैसे हो सकता हूं जो कि डरपोक और झूठा है। ये जब ये उन्होंने एक, एक फैन को एक यू, एक यूजर को रिप्लाई करते हुए लिखा है। तो एमवीपी ने तो भाई बिल्कुल ही शॉट लेना शुरू कर दिया Triple H के ऊपर। मैंने आपको बताया भी था कि वैसे भी वो बोल रहे थे Triple H के बारे में कि वो हर बिजनेस को ऐसे नहीं कर रहे, उसको पुश होना चाहिए, उनको स्पॉटलाइट में आना चाहिए, बट अब तो उन्होंने ऐसा क्लियरली बोल दिया, तो मुझे लगता नहीं अब WWE में उनका दोबारा आने का कोई चांस है। और अब जो लोग हैं वो, वो भी टर्न कर रहे हैं एमवीपी के ऊपर। रीजन सिंपल सा है, क्योंकि अभी प्रोडक्ट WWE fans enjoy कर रहे हैं, तो अगर Triple H के अगेंस्ट बातें बोलोगे तो फिर थोड़ा सा पेल दिए जाओगे, तो वो काम एमवीपी के साथ हो रहा है। पता नहीं ऐसा है या नहीं, या जो भी है, मेरा इसके ऊपर कोई टेक नहीं है। वैसे बोल रहे हैं तो ठीक है, जो भी है भाई, हर इंसान सही नहीं होता, हर इंसान गलत नहीं होता, बस यही बोलूँगा मैं तो। Roman Reigns तो वापस आ गए हैं, लेकिन अब ब्लड लाइन वापस नहीं आई है। मैंने अपनी किसी एक वीडियो में बोला था कि Roman Reigns आ जाएंगे पहले और उसके बाद रिवर्स में चलेगी स्टोरी लाइन कि जे ऊसो, फिर जिमी ऊसो, फिर पॉल हेमन, ये उल्टा होगा। जैसे पहले हम सोचते थे कि ब्लड लाइन आएगी, पॉल हेमन आएंगे और जब Roman Reigns की जरूरत होगी तो फिर Roman Reigns आएंगे, लेकिन चीज़ वो सही में रिवर्स में हुई है, पहले Roman Reigns आ चुके हैं। तो अब ब्लड लाइन का क्या स्टेटस है, तो ये बात समर स्लैम से ठीक पहले जे ऊसो ने बोली है और इसका मतलब कि अब Roman Reigns वापस आ गए हैं, तो हम कुछ ही दिन दूर हैं कि जे ऊसो, जिमी ऊसो और Roman Reigns ये भी साथ में आने वाले हैं और फिर से ब्लड लाइन बनने वाली है, ओजी ब्लड लाइन बनने वाली है। जे ऊसो ने ये बोला कि मैं वेट कर रहा हूं कि बस Roman Reigns आ जाए, मैं फिर से उस ब्लड लाइन का पार्ट होना चाहता हूं जो उन्होंने ब्लड, जो उन्होंने ब्लड लाइन पहले क्रिएट करी थी। और ये बात उन्होंने Roman Reigns के समर स्लैम के return से पहले बोली है। अब क्योंकि Roman Reigns वापस आ चुके हैं तो यहाँ से एक जो क्लियर डायरेक्शन वो यही लगती है, और ये होगी भी क्यों नहीं भाई, उधर Solo Sikoa अपनी पूरे बैंड, अपने ग्रुप के साथ, अपनी पूरी ब्लड लाइन के साथ है। अब Roman Reigns है अकेला थोड़ी रहेगा, अकेला रहेगा तो भाई चार पांच बंदे तो पेल ही देंगे फिर Roman Reigns को। अब WWE वैसा बेबी फेस के अंदर Roman Reigns को बुक करती है जो वो दस दस बंदों को मारते थे, लेकिन आज के टाइम में जैसे Triple H देखते हैं वो रियलिस्टिकली चीज़ों को देखते हैं तो वो चीज़ पॉसिबल नहीं हो सकती, वरना वो चार पांच बंदे ही लुच्चू लगेंगे ऐसा कैसे हो गया, एक बंदे से पिट गए। तो पक्का यहाँ पे ब्लड लाइन की तो ज़रूरत है। आगे जो शोज हैं वो भी ऐसे लाइंड अप है कि WWE मल्टी पर्सन वाले मैच बना सकती है, तो शायद ऐसा भी हो सकता है कि हम कुछ ही हफ्ते दूर हैं, दो हफ्ते, तीन हफ्ते, एक हफ्ते, कि जब जे ऊसो एंड जिमी ऊसो ये भी वापस आ जाएंगे और Roman Reigns के साथ उनके ऊसोज होंगे, और जिस तरीके से ब्लड लाइन की शुरुआत हुई थी वही चीज़ अब दोबारा होने वाली है Roman Reigns के return के बाद। लेकिन इस बार ये वाली ब्लड लाइन नेगेटिव रोल में नहीं बल्कि एक बेबी फेस वाले रोल में होगी, जो कि बैड ब्लड लाइन के अगेंस्ट में जाएगी। पक्का स्टोरी लाइन तो भाई यहाँ से बढ़िया ही होने वाली है। रिमाइंडर दे देता हूँ, आज शाम को भी एक वीडियो आ रही है, हो सकता है थोड़ी सी लेट हो जाए। अभी स्क्रीन पर आप देख सकते हो Roman Reigns वाला एपिसोड पॉडकास्ट पे जो आया चैंपियनशिप उनके जीतने के बारे में। कल भी वीडियोस आई हैं, वो कंटेंट नहीं देखा तो अब भी जाके देख सकते हो। एक वीडियो ब्लॉग पे भी आई है, वो भी जाके देख सकते हो। इंस्टाग्राम, ट्विटर, यूट्यूब शॉर्ट्स, हर जगह कंटेंट मिलेगा आपको। और वीडियो अच्छी लग गई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कुछ कर देना, और तब तक लेते रहो जिंदगी के मजे।